बख्श देता है उनको खुदा जिनकी किस्मत ख़राब होती है, लेकिन वो हरगिज़ नहीं बख्शे जाते जिनकी नीयत ख़राब होती है। याददाश्त का कमज़ोर होना कोई बुरी बात नहीं दोस्त, बहुत बेचैन रहते हैं वो लोग जिन्हें हर बात याद रहती है। किसी का दर्द देखकर अगर आपको भी दर्द होता है तो समझ लेना आपके आत्मा में परमात्मा विराजमान है। सत्य को इच्छा होती है कि सब उसे जान ले और असत्य को हमेशा डर लगता है कि कोई उसे पहचान ना ले। दूरियां जब बढ़ी तो गलतफहमियां भी बढ़ गई, फिर उन्होंने वो भी सुना जो मैंने कभी कहा ही नहीं। किसी ने बर्फ़ से पूछा, आप इतने ठंडे क्यों हो? बर्फ़ ने बड़ा अच्छा जवाब दिया, मेरा अतीत भी पानी, मेरा भविष्य भी पानी, फिर गर्मी किस बात पर रखूं? कल खो दिया आज के लिए, आज खो दिया कल के लिए, कभी जी ना सके हम आज, आज के लिए। बीत रही है ज़िंदगी कल आज और कल के लिए। तू अपनी खुशियाँ ढूंढ, कमियाँ निकालने के लिए लोग हैं। अगर रखना ही है कदम तो आगे रख, पीछे खींचने के लिए लोग हैं। उम्र भर का पसीना उसकी गोद में सूख जाएगा, हम सफ़र क्या चीज़ है ये बुढ़ापे में समझ आएगा। जो न देते थे जवाब उसके सलाम आने लगे, जब वक्त बदला तो मेरे नीम पे आम आने लगे। रिश्तों की चाय में शक्कर जरा नाप के ही रखना, फीकी हुई तो स्वाद नहीं आएगा, ज़्यादा मीठी हुई तो मन भर जाएगा। बस एक तजुर्बा लिया है ज़िंदगी से, अपनों के नज़दीक रहना है तो खामोश रहो और अपनों को नज़दीक रखना है तो कोई भी बात दिल पर मत लो। अगर फितरत हमारी सहने की ना होती तो हिम्मत तुम्हारी कुछ कहने की ना होती। ज़िंदगी के किसी मोड़ पर अगर कोई फैसला करना हो तो हमेशा अपने दिल की सुनो। बेशक ये होता लेफ्ट में है, मगर इसके फैसले हमेशा राइट होते हैं। निभाए किस तरह रिश्ते समझ में कुछ नहीं आता, किसी से दिल नहीं मिलता तो कोई दिल से नहीं मिलता। यूं ही नहीं होती जनाजों में भीड़, हर शख्स अच्छा होता है दोस्त, बस चले जाने के बाद। रिश्तों की माला जब टूटती है तो दोबारा जोड़ने से छोटी हो जाती है, क्योंकि कुछ जज्बातों के मोती बिखर ही जाते हैं।
जख्म देने की आदत नहीं हमको, हम तो आज भी वो एहसास रखते हैं। बदले बदले तो आप हैं जनाब, हमारे अलावा सबको याद रखते हैं। वाणी में भी अजीब ताकत होती है, कड़वा बोलने वालों का शहद भी नहीं बिकता और मीठा बोलने वालों की मिर्ची भी बिक जाती है। चैन से जीने के लिए चार रोटी दो कपड़े काफ़ी हैं, पर बेचैनी से जीने के लिए चार गाड़ी और दो बंगले भी कम हैं। अपने ही अपनों से करते हैं अपनेपन की अभिलाषा, पर अपनों ने ही बदल रखी है अपनेपन की परिभाषा। जो लोग बुद्धि को छोड़कर भावनाओं में बह जाते हैं उन्हें हर कोई मूर्ख बना सकता है। इंसान सब कुछ भूल सकता है सिवाय उन पलों के जब उसे अपनों की ज़रूरत थी और वो साथ नहीं थे। वक्त वक्त की बात है, पहले वो मुड़ के देखते थे और अब देख कर मुड़ जाते हैं। रोने से किसी को पाया नहीं जाता, खोने से किसी को भुलाया नहीं जाता। खोटा सिक्का जो समझते थे मुझे, आज मैं उनका ध्यान तोड़ आया हूँ। ज़िंदगी की राहों में सफ़र लंबा था मेरा, इसलिए कदमों के निशान छोड़ आया हूँ। किसी का तोहफा नहीं उसका दिल देखा जाता है, ज़रूरी नहीं कि बड़े तोहफे वाले का दिल भी बड़ा हो। वो जो शोर मचाते हैं भीड़ में, भीड़ ही बनकर रह जाते हैं। वही पाते हैं ज़िंदगी में सफलता जो खामोशी से अपना काम कर जाते हैं। बुलंद हो हौसला तो मुट्ठी में हर मुकाम है, मुश्किलें और मुसीबतें तो ज़िंदगी में आम है। तारों में अकेला चांद जगमगाता है, मुश्किलों में अकेला इंसान डगमगाता है। कांटों से घबराना मत मेरे दोस्त, क्योंकि कांटों में ही अकेला गुलाब मुस्कुराता है। बस दिलों को जीतने का मकसद रखिए, दुनिया जीत कर तो सिकंदर भी खाली हाथ गया। ज़िंदगी में सारा झगड़ा ही ख्वाहिशों का है, न तो किसी को गम चाहिए न ही किसी को कम चाहिए। मुस्कुराहट और आंसू, इन दोनों का एक साथ मिलना बहुत मुश्किल है, पर जब ये मिलते हैं वो पल सबसे खूबसूरत होता है। बेहतरीन इंसान अपनी जुबान से ही पहचाने जाते हैं, वरना अच्छी बातें तो दीवारों पर भी लिखी होती है। कई बार ज़िंदगी में ऐसे मोड़ भी आते हैं कि अगर इंसान शिकायतें बोल दे तो रिश्ते मर जाते हैं, और अगर दिल में रखे तो वो खुद मर जाता है। मतलब और स्वार्थ के रिश्ते कोयले की तरह होते हैं, जब गर्म होते हैं तो छूने वालों को जला देते हैं, और जब ठंडे होते हैं तो हाथ काले कर देते हैं।